हाल फ़िलहाल में बीबीसी के द्वारा एक documentary लॉन्च की गई। यह documentary नरेंद्र मोदी पर आधारित थी और इस documentary के अंदर गुजरात में हुए 2002 के दंगों के बारे में था। बाद में सरकार ने इसको बैन कर दिया। इसके बाद में विपक्ष की पार्टी द्वारा काफ़ी इसका विरोध भी हुआ। अभी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बीबीसी के दो मुख्यालय दिल्ली और मुंबई में छापेमारी की और उनके एम्प्लॉय के मोबाइल वगैरह छीन लिए गए और उनको मुँह बंद रखने के लिए बोला गया। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ़ से सफ़ाई दी गई कि ये एक प्री डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए किया जा रहा है। और इस छापेमारी के बाद सियासी जंग छिड़ गई और कांग्रेस की तरफ़ से बीबीसी का सपोर्ट करते हुए उनकी तरफ़ से बयान आया कि ये अघोषित शासनकाल है। आपको बता दें कि अघोषित शासनकाल वो होता है जिसमें सरकार अपनी मनमर्जी से काम करती है। और यह भी बताया जा रहा है कि सब नरेंद्र मोदी की छवि बिगाड़ने के लिए ये षड्यंत्र रचा जा रहा है। तो मैं अब आपसे ही जानना चाहता हूँ कि क्या ये एक तरह से षड्यंत्र है जो नरेंद्र मोदी के खिलाफ छेड़ा गया है, या फिर ये कोई सरकार के द्वारा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का कंट्रोल है। बाद में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ़ से बयान आता है कि वो अपने अकॉर्डिंग काम करता है।